बूर्णिंग फ्रेंट्स मैं डॉक्टर वी केमिश्रा फ्रॉम गेस्टो लिवर हास्पिटल स्वरुप्रिंगर कानपूर बहुत लोग डकारों से बहुत परेशान रहते हैं यह बात बिल्कुल सही है कि अगर डकारें आपको ज्यादा आती है तो यह आकवर्ड सिच्वेश में आपको डाल सकती हैं जो डकारें आपको ज्यादा आती हैं कभी उनके साथ में खाना वापस आ जाता है जो डकारें है एक्च्वली आपको अनकॉम्टेबिल फील भी कराती है तो इसलिए डकारों के जो रिजन्स हैं उनको एक बार ध्यान से देखने की जरूरत है कि डकारें आने की संभावना बढ़ती है अगर आप खाना बहुत तीजी से खाते हैं तो उसके साथ में आप एयर को स्वैलो करेंगे तो डकारें आने की संभावना बढ़ेगी अगर आप खाने को ठीक से चवा के नहीं खाते हैं धीरे धीरे नहीं खाते हैं तो डकारें आने की है, वो important है, नंबर दो पर आप जो खाते हैं, वो तो अपनी जगह हैं, लेकिन आप जो पीने वाली चीज़े, उनमें क्या इस्तिमाल करते हैं, आप अगर सोडा ज़्यादा पीते हैं, अगर आप में उस तरह की चीज़ें पीते हैं जिसमें फिस ज़्यादा है आप बियर ज़्यादा पीते हैं जितने भी बबली ड्रिंक होते हैं उनमें वास्तों में कारबन डाय आकसाइड होती है यह जो extra air आपके स्टमक में जाती है वो ultimately डाकारों में बहार निकलेगी इवन जो hot drinks हैं जैसे आप sip करते हैं उनके साथ में आप air swallow करते हैं and possibility इस चीज़ की है कि आपको डाकारे ज़्यादा आएंगी तो इसलिए जो beverages हैं जिनमें carbon dioxide ज़्यादा होती है यह जिनमें bubbly duns होते हैं bubbles होते हैं उनसे डाकारे आने की संभाव ना बढ़ेगी that's number two now number three जो पर आप खाते हैं उनको ध्यान से देखे जैसे आप प्याद ज़्यादा खाते हैं आप tomato ज़्यादा खाते हैं यह citrus fruits ज़्यादा खाते हैं यह सब acidic nature के होते हैं आपके खाने की थेली में acid ज़्यादा बनेगा acid ज़्यादा बनेगा तो डाकारे आएंगी ऐसे ही आप spicy food ज़्यादा लेते हैं जिसमें मिर्च ज़्यादा है मूली है black pepper है यह सब acid की मातरा को बढ़ाते हैं यह ultimately आपको डाकारे आने की संभाव ना बढ़ेगी इसा नहीं है कि सिर्फ बच्चे केंडी खाते हैं एडल्स भी केंडी इस्तिमाल करते हैं जब आप च्विंगम इस्तिमाल करते हैं तो आप बहुत सारी air को swallow करते हैं जो आपके पेट में जाती है यह जो swallow करने से air पेट में जाएगी वो ultimately आपको डाकारों में निकलेगी यह आपको uncomfortable बनाएगी ऐसे ही जो I mean कुछ high fructose corn syrup होते हैं यह sweeter जैसा यूज किया जाता है बहुत सारे drinks में यह जो इस तरह का high fructose corn syrup है वास्तों में आपको डाकारे लाने की ताकत रखता है जो fructose sugar है वास्तों में अगर डाजिस नहीं होगी तो डाकारे आएगी fructose most of the fruits में भी होता है लेकिन natural जो fructose है जो fruits में होता है वो उतना problematic नहीं है जितना high fructose corn syrup है जो sweetener जैसा यूज किया जाता है बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनने दूद तॉलरेट नहीं होता या दूद पच्चता नहीं है दूद इसलिए नहीं पच्चता है क्योंकि milk में एक sugar होती है जिसे कहते हैं lactose बहुत सारे लोग lactose intolerant होते हैं क्योंकि उनकी जो intestine है उसमें lactase enzyme की deficiency होती है जो lactose है अगर आपने लिया और आपको deficiency है तो वास्तो में जो lactose sugar है वो ferment होगी आपकी intestine में आपकी stomach में अगर ऐसा है तो आपको डखारे आएंगी आपको heaviness होगी और आपको pain या maroda भी मेंसूस हो सकता है तो इसलिए अगर आपको lactose intolerance है तो इस important कि बहुत सारे lactose supplements आते हैं या तो उनको इस्तेमाल करिए या आपको जो milk product है या dairy product है उनको बिलकुल बचाने की जरूरत है तो ये खाने पीने की कुछ चीज़े हैं जो आपको डखारे लेके आती हैं नो कुछ बीमारियां हैं या problem से उनको भी एक नजर ध्यान से देखिए जो आपको डखारे ला सकते हैं एक helicobacter pylori नम का infection is the most common जो खाने की थहली में होता है ये आपको खाने की थहली की सतИह में sprite कर सकता है ये आपको अगसर जैसी problem कर सकता है तो इसके चलते आपको पेट में जलन भारिपन और डखार आना is a very common problem और इसको treatment के जरूरत है बिना treatment के जाएगा नहीं नो जो acid reflux है जो खाने की थेली से acid खाने की नली में आ जाता है यह एक्चुल एक खाने की नली और थेली के बीच का जो junction है अगर यह lose है तो acid ऊपर चलके आपके खाने की नली में आएगा और ऐसा है तो आपको डखारे आएंगी इस तरह की यह problem है pregnancy में काफी common है यह obesity में काफी common है जिससे आपको acid reflux की तलते डखारे आने लगती है जो हमारी खाने की नली है खाने की तहली इसके बीच में एक valve होता है अगर यह valve lose हुआ तो कभी-कभी खाने की तहली का जो portion है वो slide होके खाने की नली यह चेस्ट में आने लगता है अगर यह इस तरह का push होके उपर आता है इसे कहते हैं हाइटस हरनिया हाइटस हरनिया होगा तो acid reflux होगा gas बनेगी डखारे आएंगी अगर ऐसा है तो आपको अपने doctor से consult करने की जरूरत है शायद इसको investigation कराने की जरूरत है इन इसको proper treatment की जरूरत है तो look at the ulcers जो डखारों के problem है वो gastric ulcer में भी होगी वो donor ulcer में भी होगी यह जो ulcers है चाहे वो helicobacter के चलते हों चाहे दर्द नवारक दवाईयों के चलते हों symptoms एक जैसी होंगे आपको डखारें आएंगी खाने के बाद आपका पेट फूलेगा इन पेट में जलन पड़ेगी या पेट में दर्द आएगा तो इसलिए डखारें अगर है और सत्में दर्द भी है पेट में तो आपको अपने सारे digestion के लिए important है अगर pancreas proper काम नहीं कर रहा है juices properly नहीं बन रहे हैं तो आपको पेट में भारीपन डखार और indigestion इसे very common problem अगर आपके intestine है उसमें gut bacteria जादा है इन unhealthy gut bacteria जादा है तो ये वास्तों में आपको gas build up करेंगे इन इससे आपको डखारें तो आएंगी आप gas pass भी जादा करेंगे इन आपके जो सांस है उसमें बदबू भी आएगी जिन लोगों को asthma है अस्तमा के साथ में ये problem है जो अस्तमा है उसमें आपके जो diaphragmatic muscles है वो ज़्यादा काम करती है इन वास्तों में जब ज़्यादा काम करेगी तो air को pull करेगी खाने की नली में इससे वेगस में उसके चलते आपको डखारें आएंगी it's a very common problem तो अगर अस्तमा है उसके साथ डखारें आ रहे हैं तो आपको डॉक्टर से बार ब posture में होते हैं तो actually इसके साथ में काफी सारी air भी आपके पीट में चली जाती है on an average ऐसा माना जाता है कि रोज आप two quarts मुकस बनाते हैं नाक अंगले में मदब ऐसा नहीं है कि कभी कभी बनता है या जो मुकस है जब आप सर्दी खांसी होती तब ही बनता है मुकस रोज बन जादा है चाहिए वो depression को lead कर रही हो चाहिए nervousness को तो आप ultimately जो air है उसको swallow करते हैं या गल्प करते हैं और actually जैसे ही आप गल्प करते हैं तो फिर वो डाकारों में बाहर निकलती है या आपकी habit का हो सकती है हिस्सा हो सकती है कभी-कभी ये attention seeking behavior होती है जिससे functional irrigation के नाम से जा दिखें कि जो डखारें आती हैं वो आपकी diet आपकी lifestyle उसका हिस्सा हो सकती है लेकिन डखारें कभी-कभी medical problem का सकती है acid का सकती है कुछ infection का सकती है तो अगर आपको लगता है कि डखारें ज़ादा है इन lifestyle को ठीक करने से उन्में फरक पढ़ रहा है लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी डकारें लाइफ स्टाइल से ठीक नहीं हो रही है, इन बाकी भी सिम्टम्स आ रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी की जरूरत है, कि कहीं कोई medical problem तो नहीं है inside the stomach, जिसको correct करनी की जरूरत है तो डकारें क्यों आती हैं, इसको समझने में, अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें, मैं डॉक्टर वी के मिश्रा, फ्रॉम गेस्टो लिवर हास्पिटल, स्वरुपनगर कानपूर थेंकियो वर्यमाच